बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी लेकर आई हूँ, जो बिना आलू के बनाएंगे हम, बिना आलू के French Fries बनाएंगे, बहुत ही ज़बरदस्त बनेंगे ये। और आप इसको टी टाइम में बनाएं। चलें आए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सिर्फ हमें दो चम्मच तेल चाहिए होगा। टू टेबल स्पून मैंने इसमें ऑयल यूज़ किया है। बहुत कम ऑयल में ये बनेंगे प्लेट में। उसके बाद हम इसमें वन फोर्थ टी स्पून कुटी हुई मिर्च डालेंगे। वन फोर टी स्पून हम इसमें लहसुन पेस्ट डालेंगे। हरा धनिया डालेंगे हम थोड़ा सा। हम काली मिर्च डालेंगे हम इसमें वन फोर्थ टी स्पून और ज़र्दे का कलर डालेंगे हम, ऑरेंज फूड कलर, वो भी हमने थोड़ा सा डाला है, पिंच डाला है ज़रा सा। सब चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें नमक डालेंगे हस्ब ज़ायका। वन फोर टी स्पून मैंने डाला है इसमें और इसको भी हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम ब्रेड लेंगे। ब्रेड के हमने दो स्लाइस लिए हैं, उसको हम कट कर लेंगे French Fries की तरह। बहुत मज़े के बनते हैं ये। इसमें ऑयल भी यूज़ नहीं किया है हमने, बिना ऑयल के बन जाते हैं। दो ब्रेड के देखें कितने ढेर सारे बन रहे हैं। चलें अब हम इसको डिप करते रहेंगे और बेकिंग ट्रे में रखते रहेंगे। सब कोट करने के बाद हम इसको बेक करने रखेंगे। इसको हमने पतीले में बेक करा है। तकरीबन दस मिनट लगे हैं इसको बेक होने में। देखें मज़ेदार से हमारे बिना आलू के French Fries तैयार हो गए हैं। रेसिपी अच्छी लगी तो इसको लाइक करें, शेयर करें।